Hello, Welcome back to my channel तो आज हमें एक बहुत ही हिली रेसीपी बनाने वाले हैं आप लोग बहुत हिली हैं और सेफ हैं तो सर्जियो का टाइम अलोडी स्टार्ट हो गया है तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसीपी के साथ तो आज एक डाइट रेसीपी में आप लोग साथ अपनी डाइट रेसीपी शेयर करूँगी और इस डाइट रेसीपी को आप टेस्टी वे में कैसे खा सकते हैं कैसे आपको बोरिंग ना लगे तो चलिए शुरू करते हैं और इस रेसीपी का नाम है हनी गालिक ब्रोकली स्टर फ्राइच चिकन तो कुछ भी आप इसको बोल सकते हैं कि स्टर फ्राइच करेंगे हम इसको गालिक और हनी के साथ थोड़ा सा चिकन को तो मैंने जो है चिकन ले लिया हुआ है अल्मोस्ट तो चली शिरू करते हैं और एक ब्रोकली है तो जादा हमें कुछ नहीं चाहिए च्री फोर क्लोव समको गालिक चाहिए और अनियन चाहिए हमें और सेसमे सीट चाहिए तो कैसे बनाएंगे तो पूरी वीडियो देखते रहेगा तो चली शिरू करते हैं तो सबसे पहले यहां पर हम पैन ले लेंगे और पैन को अच्छे से गरम करें इसमे सीट्स आड़ करूंगी जिससे सफेद तिल कहते हैं तो यह तिल मैंने इसमें डाल दिया है और इसको पहले में ड्राय रोस्ट कर लूँगी अच्छे से थोड़ा से गोल्डेन हो में तो मैंता ने से खरण और इसमे सीट के लिए बहुत हम आछा होता है सिस में अडरा इसको गूगल कर सकते हैं और आप किसी भी खानें में अगर इसको टॉप इंखरे से तेस्ड बहुत ही साथा इंकरीज हो जाताथा तो इस तरीके से में इसको गोल्डेन कर लोगी और तो फिर साइट में रखतोंगी तो पान में यहां पे रिफाइंड ओल थोड़ा सा आट कर दिया है आप चाहे तो सिसमे ओल भी आट कर सकते हैं या आप चाहे तो मस्टर्ड ओल या गी या बटर जो आपको सही लगे मैं इसमें गालिक पाच्चे गालिक को मैंने चॉप कर लिया है तो मैंने इसमें गालिक आट कर दिया और आप चाहे तो गालिक अवोइड कर सकते हैं अगर आपको ना पसंद हो तो और अब मैं इसको थोड़ा सा स्टर कर लूँगी और फिर इसमें चॉप्ट अनियन अब इस और इसको अच्छे से गोल्डन होने तक हम थोड़ा सा फ्राइ कर लेंगे अब इसी पॉइंट में मैंने चिकन आड़ कर दिया है चिकन मेरे बॉनलस है और यहां पे 200 प्राम्स चिकन है जैसे मैंने आप लोगों को बताया तो मैं अच्छे से धो के रख दिया तो मैं मैंने अड़ नहीं किया है और आप अपने पसंद के साइस का चिकन आड़ कर सकते हैं अगर छोटे साइस में और बॉनलिस हो तो जादा बैटर होगा तो इसमें बॉनलिस है कुछ और थोड़े बॉन विध भी है तो अब मैं अच्छे से मिला लूँगे मिक्स कर लोगी और जादा बड़े साइस की चिकन होते है तो वह गल्ले में टाइम लगता है तो आपके चि कर रहे हैं कि यह मैंने थोड़ा इसमें सॉल्ट कर दिया कि बैतरी और इसको फिर से हम जो है स्टर कर देंगे कि अज़िए कि अज़िए कि इसको मैं पाद से दस मिंट के लिए थोड़ा कवर कर दूँगी तो दस मिंट हो गया है और अब इसके लिए धटाक के देख रही हूं यह और मुस्ट पक गया है अच्छे से फ्राइ हो गया है बहुत अच्छी कुश्बू आ रही है और जो चिकन का पानी है वह भी तो इसको हम 2-4 मिनिट थोड़ा सा इसी दरीके से फ्राइ करेंगे वेरी नाइस और अब हम इसमें ब्रोकली आट कर रहे हैं इसी पॉइंट पे ब्रोकली आट कर रहे हैं और आप चाहे तो पहले ब्रोकली को बॉल करके आप इसमें डाल सकते हैं या आप पहले फ्राइ कर और फिर आप रोकली बाद में डाले तो जैसा आपको सही लेगे तो मैंने खट्टा डाल दिया एक साथ डाल दिया तो जिससे अच्छे से एक साथ ही कोख हो जाएगा तो इसी तरीके से हम इसको 5-7 मिनट इसी तरीके से स्टर करेंगे करेंधेबं और या तो कॅ कर तो अग City आरे है घाबेगे तरीके साफ इसे अटक है पकाते रहें और हए रिपाएव एह द्सेट ने है और शुट कुद्ट में जाशे अगा कोड़िगे अब बिल्कुल पक चुका है। बस थोड़े साथ करेंगे चिली गालिक सॉस में आप चाहे तो केच्छप आप कर सकते हैं। चिली गालिक सॉस में अच्छा टेस्ट आता है। आप इसमें बार्बिक्यू सॉस भी आप सकते हैं। और अब मैं इसमें आट कर रही हूँ हनी, जी हाँ ये मेरा और्गानिक हनी है तो ये मैं अब इसमें हनी आट कर रही हूँ, जी हाँ और अब मैं इसमें सोया सॉस आट करूँगी, तो सोया सॉस आट कर देते हैं अब यह थोड़ा सा आड़ करना है अब इसको अच्छे सा स्टर करके मिला लें यह ही कंप्लीट है और आपको कुछ आड़ नहीं करना है सॉल्ट आपने आड़ कर दिया है बट फिर भी अगर आपको कम लगे तो आप थोड़ा इस पॉइंट पर आड़ कर सकते हैं इन सब में अल्रेडी थोड़ा थोड़ा सॉल्ट रहता ही है तो हमें नीट शायद ना पड़े या मेभी थोड़ी से सॉल्ट आड़ करे तो यहां पर मैंने थोड़ा सा पानी आड़ कर दिया है और इसी पॉइंट पे हम इसको दो चाय मिनिट के लिए और धग देंगे और अब क्या है तो मैं लिटा देंगे तो मैं लिटा देंगे तो मैं लिटा देंगे आप इसे चेक कर सकते हैं यह इतना टेस्टी लग रहा है इतना हिल्दी रेसिपी अगर आप बनाएंगे तो आप खुछ भी रहेंगे अब इस तरीके से इसमें पनीर या टोफू भी आड कर सकते हैं चिकन के बले तो आप और भी वेजिटेबल समें अब कर सकते हैं ब्रोकली के लावर लाइक कारट वगर और अब मैं इसमें लास्ट पेस इसमें सीट्स अड़ कर रही हूं इससे बहुत अचा करेंच और टेस कर दीजेगा और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जरूर से सब्सक्राइब कर दीजेगा तो गाइस मैं चलती हूं फिर मिलेंगे नेक्स व्लॉग में तब तक के लिए बाइ झाल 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 तो गाइस आप लोगों ने देखा की यह टोस्टेट फ्राइड चिकन मेंस स्टर फ्राइड चिकन विद ब्रोकली और गालिक अंड सम् टेस्टी सॉस ही कितना अच्छा कॉंबिनेशन बना अगर आप डाइट कर रहे तो गाइस मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगी तो आप इसको स्टीम राइस या आप रोठी के साद आप इसको खा सकते हैं या आप इसको ड्राइब भी खा सकते हैं रूखा इसमें मैंने जो है पानी का इस्तवाल बहुत ही कम किया है आप चाहे तो इसको थोड़ा ग्रेवी भी कर सकते हैं और आप चाहे तो इसको थोड़ा कर सकते हैं तो मैंने इसमें वांफ्रो आड नहीं किया है क्योंकि समय ने हनी अड़ किया तो यह अल्मोस्ट इतना जादा थिक हो गया है तो यह थोड़ा से ठर्ड़ा हो जाएगा फिर हम इसको खाएंगे तो गाइस आप लोगों को में यह वीडियो बहुत अच्छे लगी होगी और अगर लगी होगी तो एक लाइक शरू करते शेगा और इसको घर में बनाके जरू ट्राइ कीशेगा आप लोगों को बद अच्छा लगने वाला है यह रस्पी तो गाइस मैं चलती हूं और फिर मि किले बाइ